Hi everyone, my name is shivansh bhasin, welcome back to the channel theinvestrology. So guys, आज की मार्केट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। हम लोगों ने देखा कि bank Nifty ऑलमोस्ट 1% ऊपर गया, एक माइनर सा गैप डाउन तो आया था बट उसके बाद एक रिकवरी बहुत अच्छी आई। बट अपोजिट अगर हम लोग देखें तो निफ्टी उस चीज़ को रिकवर नहीं कर पाई और जो लेवल क्लोजिंग का था, कल का जो डे क्लोज था उसके ऊपर भी जाके वो सस्टेन नहीं कर पाई है। ये एक थोड़ी सी प्रॉब्लम ठीक है। एक बार ओपन इंटरेस्ट का डाटा चेक करते हैं कि मेजर डिफरेंस हम लोगों को देखने को मिला है बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर ओपन इंटरेस्ट पे, तो उसको भी स्टडी करते हैं। सो, सबसे पहले एक बार मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन करा हुआ है। उससे पहले मैं बता देता हूँ कि हम लोगों ने थ्री स्टॉक्स आप लोगों को दिए थे, PEL, doctor Reddy's and Eicher Motors. PEL and Eicher Motors sell के लिए था, वो ट्रिगर हो गया, अच्छा रिजल्ट दिया। डॉक्टर रेड्डीज बाय के लिए था एक लेवल ऊपर, जब वो लेवल क्रॉस करेगा, बट ऑलरेडी वो गैप डाउन खुला था तो उस पर कोई ट्रेड बना नहीं और वो नीचे जाके ही उसने अपनी क्लोजिंग दी है। तो आज भी मैं तीन स्टॉक्स बताने वाला हूँ, अच्छा काम कर सकते हैं, बढ़िया रिजल्ट मिल सकता है और एक बड़ी वॉलेटिलिटी के साथ आपको एक अच्छी मूवमेंट भी दे सकता है, तो वो कैप्चर आप जरूर कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बैंक निफ्टी की। सो बैंक निफ्टी के अंदर डेफिनेटली आप देख सकते हैं कि इस लेवल पे बैंक निफ्टी ओपन हुआ था एट दिस पर्टिकुलर लेवल, और यहाँ पे let me open a five minutes time frame, तो आपको ईजी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो इस लेवल पे ओपन हुआ था बैंक निफ्टी, डायरेक्टली नीचे गया था, कुछ लेवल्स ब्रोक हुए थे एंड आफ्टर दैट एक रिकवरी आई। और जैसी जो ये कैंडल है आप देख रहे हो जिसने ब्रेकडाउन दिया था, जैसे ही उस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर एक कैंडल गई, वहां पर हमारा एक बाय सिग्नल जनरेट हो गया था, ठीक है। एंड उसके बाद मार्केट ऊपर चली गई, जो आप लोगों को कल ऑलरेडी यूट्यूब की वीडियो पे मैंने बताया था कि अगर इस तरीके का सिनेरियो आता है और रिकवरी आती है तो हम लोग तुरंत बाय कर सकते हैं। बट ये चीज़ आपको सिंपल बेसिस पे अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, जो एक बड़ी कैंडल है जब तक उसका ओपन प्राइस, जो कि बियरिश कैंडल होगी, उसका ओपन प्राइस अगर जब तक ऊपर क्लोज नहीं होता दूसरी कैंडल में, बुलिश कैंडल में, तब तक हम लोग ट्रिगर नहीं करेंगे। सो आई थिंक ये एक बहुत अच्छा लेवल था, यहाँ पर एक सपोर्ट बन सकता था। अभी हम लोग चेक करें तो एक मेजर रेजिस्टेंस पे है, एक वीक हाई लेवल है, ये हमें इतना वरी करने की जरूरत नहीं है कि वीक हाई लेवल है। अगर ये इसके ऊपर निकलना स्टार्ट होता है तो कल एक मार्केट में अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकती है। जिस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी फॉल आई जा रही है, शायद वो सस्टेन हो पाए और यहाँ पर हम लोग एक मार्केट में एक अपमूव देख सकते हैं। अगर ये इसके ऊपर निकलना चालू करता है तो हम लोग मान के चल सकते हैं कि most probably first target our should be this, जो कि बहुत ईजिली आ सकता है, and our next target should be this particular. ये एक बेसिकली रेंज होगी जिस रेंज के अंदर मार्केट अपना एक रेजिस्टेंस ले सकती है एंड आफ्टर दैट फिर वो हम लोग देख सकते हैं कि एक रिट्रेसमेंट या पुल बैक के थ्रू वर्क कर सकती है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी हमारी बहुत क्लियरली तभी खत्म होगी सेल साइड के अंदर जब ये इसके ऊपर जाके एक डेली कैंडल के अंदर क्लोज देगा, जो कि अभी टाइम है आने में, ठीक है। सो अब यहाँ पर हमें किस तरीके से ट्रेड लेना है। सो अभी करंट प्राइस पे एक माइनर रेजिस्टेंस है जो कि ये फेस कर रहा है। एंड uh, अगर मैं यहाँ पर एक बॉक्स क्रिएट करके चलूँ तो यहाँ पर आप लोगों को ईजिली लग रहा होगा कि after a very good recovery, after a very good impulse move एक रेंज के अंदर ही क्लोज हुआ एंड आफ्टर दैट इसने एक ब्रेकआउट दिया है। So there is a higher chance कि ये दोबारा एक बार ट्राई कर सकता है कि 40,200 के आसपास, 250 के आसपास आने की कोशिश करे, बिकॉज सेलर्स दोबारा एक बार री एंटर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ द लोग इसको एज अ पुल बैक लेकर चल सकते हैं एंड पुल बैक के थ्रू वो अपने रेजिस्टेंस पे एक बार शॉर्ट करने की कोशिश जरूर कर सकते हैं। सो, हो सकता है कि मार्केट शुरुआती में नीचे आने की कोशिश करे, हल्के हल्के नीचे आए, बट आफ्टर दैट मार्केट एक जब रिकवरी करेगा लो से, फॉर एग्जाम्पल हम मान के चल सकते हैं कि ये जो पूरा मूवमेंट है, जिस लेवल से मूवमेंट आया, इस मूवमेंट का ये 50% तक या 61% तक फॉल कर सकता है यहाँ से। आफ्टर दैट अगर यहाँ से एक रिकवरी देखने को मिलती है तो एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है, ये इस लेवल को भी ब्रेक कर सकता है एंड इस लेवल्स तक के भी टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये मत समझना कि कल खुलते ही ब्रेकआउट आ सकता है, आ भी सकता है, अगर आता है तो that is well and good, अगर इसके ऊपर निकलता है तो भी हम अपना बाय सेटअप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर नहीं निकलता, पेशेंसली सेल मत करना, वेट करना। इन लेवल्स पे अगर हम लोगों को एक ऑर्डर मिलता है तो हम लोग डेफिनेटली परस्यू करेंगे और एक अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। इसके अलावा मैं आप लोगों को निफ्टी दिखा देता हूँ। ओके, सो निफ्टी के अंदर आप लोग क्लियरली चेक कर सकते हैं कि ये एक पर्टिकुलर लेवल था जिस लेवल पे हम लोगों ने एक हमारी प्रीवियस डे की क्लोजिंग हुई थी एंड एक गैप डाउन खोला, एग्जैक्टली इस लेवल पे इसने रिट्रेसमेंट रेजिस्टेंस लिया। इसके ऊपर आप चेक कर सकते हैं, इसके ऊपर कोई क्लोजिंग नहीं आई तो हमारे लिए यहाँ पर बाय ट्रिगर नहीं हुआ एंड आफ्टर दैट वो नीचे आ गया and it created a double bottom at this particular level. अब ये double bottom I am not very sure कि ये स्ट्रॉन्ग डबल बॉटम है या नहीं है, तो ये डबल बॉटम हम तभी स्ट्रॉन्ग कह पाएंगे कि जब तक ये 17,450, 470 के ऊपर नहीं निकलता है, जब तक अपने प्रीवियस डे के क्लोज के ऊपर नहीं निकलेगा तब तक हमारे लिए निफ्टी के अंदर तो बाय का ट्रिगर नहीं जनरेट होगा, ठीक है। तो मैं ये लेवल्स मार्क कर देता हूँ, लेट मी रिमूव दिस। एक सिंपल सा ही लेवल है, that is this particular level. जब तक इस लेवल के ऊपर निफ्टी क्लोज नहीं होता तब तक हम लोग बाय सेटअप पे ट्रेड नहीं कर सकते। जिस तरीके से बैंक निफ्टी ने 1% की मूवमेंट दिया, आई थिंक उस पर बाय ट्रेड करना कल ज्यादा अच्छा होगा in comparison to Nifty. Nifty पे अगर कुछ शॉर्ट सिनेरियो आता है तो निफ्टी ज्यादा उस पर रोल प्ले कर सकता है, कर सकता है, बट बैंक निफ्टी में बाय साइड में ज्यादा फायदा। तो अब बात कर लेते हैं एक बार स्टॉक्स की। Let me just show you for our first stock, Power Grid. So Power Grid आप चेक कर सकते हैं, एक बहुत अच्छा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है और बहुत हल्के हल्के, बहुत मल्टीपल रिट्रेसमेंट्स लेके, पॉज लेके ये पर्टिकुलर स्टॉक हल्के हल्के ऊपर जा रहा है। सो अभी इसने एक अच्छा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का एक ब्रेकआउट दिया है and let me open a daily time frame for you as well. Yes, तो जैसे हम डेली टाइम फ्रेम यूज करते हैं तो एक छोटा सा रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस को क्लेरिफाई करने के लिए हम लोग मार्केट वॉल्यूम प्रोफाइल का यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने ड्रॉ कर दिया, हम, अ, Just let me open a weekly time frame first of all. जैसे हम लोगों ने वीकली टाइम फ्रेम ओपन करा और हम लोगों ने ये पर्टिकुलर लेवल पता लगाया तो हमें पता चल गया कि जो मल्टीपल मैक्सिमम ऑफ बायर्स और सेलर्स के बीच में कॉन्ट्रैक्शन है वो इसी लेवल तक था, जो कि 218 219 था। अभी भी 219 पे ही ट्रेड कर रहा है करंट प्राइस पे, जहां पर थोड़ा बहुत कॉन्ट्रैक्शन है, बायर्स और सेलर्स के बीच में फाइट है। सो जैसे ये 220.80 के ऊपर निकलता है, 220.80 याद रखिएगा ये नंबर को, हम लोग जैसे ही इसके ऊपर निकलता है हमें क्लियरली 5 से 6 रुपए की मूवमेंट ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखा सकता है। सो मेक श्योर वो कैप्चर आप इजीली कर पाए। 220.80 के ऊपर अगर निकलता है और तब रिट्रेसमेंट भी देता है तो भी हम बाय कर सकते हैं, ये पर्टिकुलर स्टॉक अच्छा रिजल्ट दिखा सकता है। सो इंट्राडे के अंदर भी मुझे लगता है 4-5 पॉइंट बहुत ईजिली ये स्टॉक दे सकता है, एक दम से दे सकता है। तो make sure to watch this stock और इस पर आप ट्रेड कर सकते हो। अब बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की, that is TCS. So particular TCS stock अगर आप लोग चेक करो तो ये एक लेवल है जिस लेवल पे स्टॉक ने मल्टीपल बार पॉज लिया है at this level. After that एक ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद इट ट्राइड इट्स बेस्ट कि इसके ऊपर जाके क्लोजिंग दे पाए, सस्टेन कर पाए, बट वो सस्टेन नहीं कर पाता। एंड आफ्टर दैट हम मल्टीपल ड्रॉडाउन्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर भी ट्राइड इट बेस्ट बट वो सस्टेन नहीं हो पाया, एंड आफ्टर दैट अगेन एक फॉल आ गया। बट वो फॉल आने के बाद अगर आप क्लियर अंडरस्टैंड करोगे, it didn't break its previous low, it created a retracement at 50% and it started to go up and break its previous swing high. So एक हायर हाई एंड हायर लो के फॉर्मेशन पे ये दोबारा एक्टिव हो चुका है। अभी ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट अराउंड 61% के आसपास, जो कि लेवल निकल के आ रहा है 3300 का। अभी करंट प्राइस है 3330 रुपीज का। तो अभी भी 30 पॉइंट्स नीचे है। एक ट्रेंड लाइन मैं आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ, just give me a second. तो ये ट्रेंड लाइन मैंने बना दिया है, तो एग्जैक्टली इस लेवल पे एक बार ये पॉज लेने की कोशिश कर सकता है। इसके अलावा अगर मैं मार्केट वॉल्यूम प्रोफाइल का इंडिकेटर का यूज करूंगा तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि ये एक लेवल है एंड ये एक लेवल है जहाँ पर मल्टीपल पोजीशंस हमें देखने को मिल रही हैं, तो हम इसके बेसिस पे भी काम कर सकते हैं। ठीक है, let me just remove this. अब एक बार मैं वीकली टाइम फ्रेम आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ओके, सो ना वीकली टाइम फ्रेम यहाँ पर आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल गई कि इसके ऊपर नहीं गया, ब्रेकआउट दिया, now it's coming for a retest. अब ये रीटेस्ट जैसे ऊपर जाएगा आप चेक कर सकते हैं कि 50% के आसपास ही है, तो there is a higher chance कि यहाँ से ये ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखा सकता है। बट अब यहाँ पर बहुत सारे majority of the people buy करने के बारे में सोचेंगे और यहाँ पर कुछ लोग सेल करने के बारे में सोचेंगे जिनका स्टॉप लॉस भी हिट होगा। कैसे? यहाँ पर एग्जैक्टली अब ये बाय पोजीशन पे है। What it this particular stock can do कि शायद कल मार्केट अगर शुरुआत में नीचे गिरना शुरू करती है, just to take a retracement, ये पर्टिकुलर स्टॉक भी नीचे गिरना स्टार्ट कर सकता है। ये लेवल तक यहाँ पर छू सकता है, twenty, thirty two hundred, ninety five, ninety seven भी आ सकता है। मेजोरिटी 3300 का साइकोलॉजिकल लेवल ब्रेक कर सकता है। मेजोरिटी ऑफ द लोग वहां पर सेल पोजीशन बनाना चाहेंगे, और thirty three hundred and fifteen twenty पे अपना स्टॉप लॉस पुट करेंगे एंड वेट करेंगे। इट विल ट्राई कि वो नीचे जाए, बट वो एक्चुअली भी नीचे नहीं जाएगा और एक रिवर्स कर देगा, स्टॉप लॉस हंटिंग हो जाएगी एंड फाइनली वो ऊपर चले जाएगा। सो मेक श्योर कि ये इस तरीके से भी रोल प्ले हो सकता है। आप जल्दीबाजी में इस पर्टिकुलर स्टॉक पे ट्रेड मत लेना, पहले ओपन होने दो, चेक होने दो। अगर गैप अप ओपन हो रहा है, ऊपर जा रहा है तो ही बाय करो। अगर रुका हुआ है तो पहले चेक करो कि शायद फॉल्स ब्रेकडाउन तो ना दे दे और उसके बाद एक रिकवरी आए तो वहां पर बेस्ट ऑप्शन बैठ सकता है और स्टॉप लॉस भी बहुत कम होगा और रिस्क कम होगा और प्रॉफिट ज्यादा हो सकता है। So make sure to follow that as well. इसके अलावा our last stock Kirloskar India, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ ये पर्टिकुलर स्टॉक। सो ये पर्टिकुलर स्टॉक भी एक बुलिश मोमेंटम पे है। किर्लोस्कर के सारे स्टॉक्स हम लोग देख रहे हैं एक हाई लेवल पे ही पर्टिकुलर ट्रेड करे जा रहे हैं। तो स्टॉक के अंदर कुछ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट था जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। ये एक पर्टिकुलर लेवल है जिस लेवल के अंदर इसने एक ब्रेकआउट दिया, बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया। एंड इस ब्रेकआउट के बाद अगर आप चेक करोगे after a very good long breakout, इसने एक इंडिसाइसिव कैंडल ड्रॉ करी, एक हाई लेवल पे खुला बट सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे आया। एंड आप देख सकते हैं कि पूरा हफ्ता इसी लेवल पे ही इसने अपनी लोस को क्रिएट करे एंड जो हाइस हैं वो फ्लक्चुएट है, ठीक है, इंडिसाइसिव हाइज है but the lows is very same. तो अभी ये जो पर्टिकुलर स्टॉक ट्रेड कर रहा है twenty two hundred and ten rupees पे ट्रेड कर रहा है। अगर ये ट्वेंटी वन नाइन्टी को ब्रेक करता है तो हमें क्लियरली यहाँ से थर्टी पॉइंट्स का ड्रॉ डाउन बहुत शार्प और विद इन मिनट्स मिल सकता है, तो हम इस पर ट्रेड कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैं शॉर्ट साइड के लिए नहीं जा रहा हूँ इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, बिकॉज मुझे शॉर्ट साइड लगता है कि शायद एक बार ये बस ब्रेकडाउन के लिए यहाँ पर पॉज लेने या रीटेस्ट लेने की कोशिश करेगा, बट मेरा मेजोरिटी इस पर एक बाय साइड का ही ट्रेड होगा। तो एक बार यूज़ करते हैं फिफ्टीन मिनट्स का time frame, and on a fifteen minutes time frame as you can see it here, just let me draw this, ठीक है। जैसे इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर, इस पर्टिकुलर हाई के ऊपर ये निकलना स्टार्ट होता है एट दिस पर्टिकुलर, ठीक है, हम अपना एक बाय सेटअप भी जनरेट कर सकते हैं। That is twenty two hundred and thirty one rupees का लेवल। तो वहां पर हम अपना एक बाय सिंपल सेटअप जनरेट कर सकते हैं। आई पर्सनली थिंक कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकती है और एक डेफिनेटली बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकता है। बट अगर इस लेवल का ब्रेकडाउन आता है तो थर्टी पॉइंट्स आप इजीली कैप्चर कर सकते हैं, but try to exit after that, don't wait for the short position, मतलब ज़्यादा लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन पे वेट मत करना, जल्दी निकल जाना प्रॉफिट लेके, बट लॉन्ग साइड पे आप डेफिनेटली होल्ड कर सकते हो। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो definitely our stop loss would be this, below this पंद्रह मिनट की कोई भी कैंडल क्लोज होती है, we can exit a particular position if we take a buy entry in this particular. So that's it for today. I hope आप लोगों को एनालिसिस पसंद आई है। So make sure to like this video, subscribe to our channel and I will see you tomorrow. Let's say कि मार्केट के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग हो तो हम लोग अपने ट्रेड्स को भी अच्छे से लें। Have a good day guys, bye bye.